हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे ढाबे के स्वाद वाला matar masala, जिसको मैंने बहुत ही इजी तरीके से बनाया और इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो शुरू करते हैं इसको बनाना। तो एक कढ़ाई में हम ले लेंगे दो बड़ी चम्मच तेल। तेल मैं यहाँ पे सरसों का ऐड कर रही हूँ। तो तेल गर्म होने के बाद हम लोग इसमें ऐड करेंगे दो बड़े साइज़ के प्याज। प्याज को हमने अभी मोटा मोटा काट लिया है। तो प्याज को थोड़ी देर भून लेंगे। अब मैं इसमें ऐड कर लूँगी एक अदरक। तो मैंने यहाँ पे एक इंच से थोड़ा बड़ा सा अदरक इसमें यूज़ किया है और सात से आठ मैंने इसमें यूज़ किए लहसुन की कलियाँ और तीन चार हरी मिर्च इसमें ऐड कर लेंगे। अगर हरी मिर्च आपके पास ज़्यादा तीखी है तो आप सिर्फ दो ऐड करना, ये कम तीखी है तभी मैंने चार इसमें ऐड किए है। अब हम इसको हाई फ्लेम में थोड़ी देर ऐसे करके स्टर कर लेंगे और प्याज को हम लोग थोड़ी देर के लिए कुक कर लेंगे, दो मिनट के लिए। तो ऐसे चलाते हुए हम इसको कुक कर लेंगे। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ काजू। तो मैंने यहाँ पे सात से आठ काजू लिए हैं इसमें। तो इससे इसका जो gravy का फ्लेवर आता है बहुत ही टेस्टी आता है। इसको भी हमें थोड़ा सा भून लेना है। अब हम इसमें ऐड कर लेंगे टमाटर। तो मैंने यहाँ पे दो बड़े साइज़ के टमाटर लिए, उसको भी हमने मोटा मोटा काट लिया था। तो अब हम इसको मीडियम हाई फ्लेम में कुक कर लेंगे जब तक हमारे टमाटर थोड़े सॉफ्ट ना हो जाए। तो इसको हमें पूरी अच्छे से नहीं पकाना है, खाली हल्का सा टमाटर थोड़ा सॉफ्ट हो जाएगा और प्याज थोड़े ट्रांसलूसेंट हो जाएंगे, तब तक हम इसको थोड़ा सा पका लेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमारे प्याज भी सॉफ्ट हो चुके हैं और टमाटर भी सॉफ्ट हो चुके हैं। अब हम गैस को यहाँ पे बंद कर लेंगे और इसको ठंडा होने के बाद हम इसको पीस लेंगे। तो ये ठंडा हो चुका है, मैंने इसको जार में ट्रांसफ़र कर लिया है। तो अभी हमें इसका बिना पानी डाले महीन सा पेस्ट बनाना है और पानी हमने इसमें एक बूंद भी ऐड नहीं करना है इस टाइम पे। तो ये मैं पीस के रख लूँगी, तब तक हम बढ़ते हैं अपनी कढ़ाई की ओर। तो सेम कढ़ाई में मैंने दो बड़ी चम्मच ऑयल डाला है। अगर आपको ज़्यादा ऑयली खाना पसंद है तो आप इसमें तीन से चार बड़ी चम्मच तक ऑयल डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पे कम ऑयली बना रही हूँ। तो उसके बाद तेल गर्म होने के बाद हम लोग इसमें ऐड करेंगे आधी छोटी चम्मच जीरा और थोड़े से टुकड़े हम इसमें डाल देंगे दालचीनी के। और एक मैंने यहाँ पे लिए हरी इलायची और एक लिए काली इलायची, इसको मैं खोल के डाल लूँगी। काली मतलब बड़ी इलायची होती है जो। तो आप चाहे तो अगर आपको इसके बीज वैसे पसंद नहीं आएंगे तो आप इसका हल्का सा कूट के भी डाल सकते हैं। तो इस तरह से मैंने इनके बीज इसमें ऐड कर लिए हैं।
इसके साथ साथ हम इसमें ऐड कर लेंगे सात से आठ दाने काली मिर्च के। तो इससे इसका फ्लेवर और ज़्यादा बढ़ जाता है। तो अभी मैंने फ्लेम रखी है मीडियम पे और मैं मीडियम फ्लेम में इसको थोड़ी देर के लिए भून लूँगी। इसमें से बहुत अच्छी खुशबू आने लग जाएगी। तो अब हम इसमें जो हमने पेस्ट को, जो हमने पीसा हुआ था तो उसको इसमें ऐड करना है। तो ये देखिए इस तरह से हमने इसको पीस लिया था, जो हमारा प्याज टमाटर का पेस्ट था। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं ऐसी इजी रेसिपीज़ के साथ आते रहती हूँ। और बगल में जो बेल आइकन होता है उसको प्रेस करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं कोई नई recipe डालूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो ये देखिए मैंने सारा पेस्ट इसमें डाल दिया है और थोड़ा जो चिपक जाता है उसमें तो हम आधा कप पानी डाल के आप इसमें पानी डाल सकते हैं, तो इसमें मिक्स कर सकते हैं। तो तेल में इसको अच्छे से मिक्स करके हमने भूनना है थोड़ी देर के लिए। तो दो मिनट मैं इसको ऐसे मीडियम फ्लेम में भून लूँगी। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे मसाले। सबसे पहले मैं इसमें ऐड करूँगी धनिया पाउडर दो छोटी चम्मच। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और कूटी मिर्च मैं यहाँ इसमें यूज़ कर रही हूँ एक छोटी चम्मच। अगर आपको बिल्कुल रेड कलर चाहिए तो आप इसमें जो देगी मिर्च आती है कलर वाली वो इसमें यूज़ कर सकते हैं। और नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लीजिए। और लास्ट में मैंने इसमें ऐड किया है मीट मसाला। इससे इसका टेस्ट बहुत ही बढ़ जाता है और बहुत अच्छा आता है। अगर आप मीट मसाला ऐड नहीं करना चाहते हैं तो आप इसमें गरम मसाला भी ऐड कर सकते हैं आधी छोटी चम्मच। तो इन सबको हम अच्छे से भून लेंगे तीन से चार मिनट के लिए। तो ये मसाले छींटे मारते हैं ऊपर को, तभी मैंने इसको ढककर भूना है। लो मीडियम फ्लेम पे हमें इसको भूनना है। तो आप लोग देख सकते हैं मसाले अच्छे से भून चुके हैं और gravy का जो कलर है वो चेंज हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक कप मटर। तो मटर मैं यहाँ पे फ्रोज़न वाले यूज़ कर रही हूँ। अगर आप फ्रोज़न वाले यूज़ नहीं कर रहे हैं तो आप पहले मटर को छील के उसको बॉईल कर लेना, फिर इसमें ऐड करना। इससे मटर जल्दी पक जाता है और वैसे बहुत टाइम लेता है मटर पकने में। तो मटर अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। और उसके साथ मैंने इसमें ऐड किया एक कप पानी। तो पानी आप अपने हिसाब से इसमें ऐड कर सकते हैं कि आपको कितनी थिक gravy चाहिए या अगर पतली चाहिए तो ज़्यादा पानी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। अभी हमें क्या करना है, इसको हाई फ्लेम पे एक बॉईल देना है।
तो एक बॉयल आ चुका है इसमें। अब हम इसको ढककर पकाएंगे लो फ्लेम पे और लो फ्लेम पे हमें इसको पकाना है छः से सात मिनट के लिए, ताकि जो मसालों का फ्लेवर है मटर में अच्छी से आ जाए। तो छः से सात मिनट हो चुके हैं और मैंने इसको बीच में एक दो बार चला लिया था ताकि हम इसका तला ना लगे। तो ये देखिए gravy बिल्कुल अच्छी सी बन चुकी है, थिक gravy है और ये बहुत ही टेस्टी बनती है सब्जी। अब मैं इसको गार्निश कर लूँगी थोड़े से हरे धनिया के पत्तों से। और अगर आप इसको होटल स्टाइल का बनाना चाहते हैं तो आप इस स्टेज में एक बटर का पीस इसमें डाल सकते हैं, उससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आ जाएगा। तो अभी मैं इसको सिंपल बना रही हूँ। तो अब मैं आपको इसको सर्व करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए हमारा जो matar masala बनकर रेडी है। आप इसको चावल के साथ खाइए या रोटी के साथ खाइए या पराठे के साथ खाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है। और हमने इसको सिंपल बनाया, बिल्कुल बिल्कुल ऑयल नहीं डाला है ज़्यादा, तो आपको बहुत पसंद आएगा देखना। अगर आपको आज की recipe pasand aaye तो like करना और share करना और इसको ट्राई ज़रूर करना, ये बहुत ही टेस्टी बनती है। तो ये देखिए हमारा जो matar masala है बिल्कुल परफेक्ट बना है और इसकी आपको मैं थिकनेस दिखाती हूँ। तो इसकी gravy देखिए बिल्कुल अच्छी बनी है, बहुत पतली भी नहीं है, बहुत गाढ़ी भी नहीं है, बिल्कुल परफेक्ट थिकनेस है। तो thanks for watching, फिर मिलूंगी एक नई recipe के साथ। Bye bye.